जमीन गोटाला मामले में आरोपी जारखन के पुर्व मुख्ध मंत्री एवं जे एमेम के नेता हेमन सोरेन की जमानत याचिका पर आज माननिये न्याय मूर्ती रंगन मुखोपाध्या की अदालत ने फैसला सुना दिया है और उन्हें जमानत की सुविधा प्रदान की है इस मामले की सुनवाई पुर्व में 13 जून को पूरी कर ली गई थी और फैसला सुरचित था जिस पर आज फैसला माननिया दालत ने सुना दिया है जारखन की हर छोटी बड़ी खबर के लिए BKD News जारखन के YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और Facebook पेज को फोलो करें